हमस्पार दोस्तों मेरा नाम हष्ष्ष स्थ Citizens आप देख रहें वर्म टो दोस्तों आज यहां पर किट कौन सी अच्छ है कौनसी लेनी चाहिए किसके अंदर हमें sound quality जो है वो अच्छा मिलेगा तो यहां पर दोस्तों आज का वीडियो हमारा यह है तो दोस्तों वीडियो में बने रहे इसी चीज के आज आज आपको जानकारी मिलेगी देखे पहले हम बात कर लेते हैं इस कि देखे यह वाला किट मार्किट के अंदर हमें मिलता है बहात्तर पैंसर टू पॉइंट वन के अंदर यानि कि यह भी होमटेटर की किट है तो यहां पर आपके बेस के कनेक्शन हो जाते हैं यहां आपके स्पीकर के हो जाते हैं और दोस्तों मैंने इसका पूरा वायरिंग इस वीडियो बनाया हुआ है अगर आपने नहीं देखा है तो अень डाल दूगा वहाँ से आपको डाइगराम मिलते हैं तो मैं डिस्क्रिप्सBYन में लिंक 11 डाल दूँगा वहाँ से जाकर आप उस वीडियो को पूरा देख सकते हैं तो देखे पहले हम बात करते हैं इस बोड की, तो देखे जैसे ही मैं आपको इसकी डाटा सीट दिखाऊंगा, बूरा आपको डाइगराम समझाऊंगा, तो आपको खुद पता लग जाएगा कि कौन सा बोड आपको कहां लगाना चाहिए, देखे ये हमारा, हमारा जो 72.65 है, यानि कि 50 वाट तक का आउटपूट हम इसके उपर लगा सकते हैं, और यहाँ पर जो हमारे सिंगल स्पीकर होते हैं, दो, तो यहाँ पर हम जो लगा सकते हैं, हम 25 पिलस 25, 25 पिलस 25 वाट के स्पीकर दो लगा सकते हैं, यहाँ पर जो हमारा ट्रासफर्मर यूज होता है, व 198825 Uh, यहां पर फंक्द्रा जी रूपंद्रा पंद्रा पंद्रा भी लगा सकते हैं मात इसे बहुत से वहाई के पास 1808 नहीं है तो आप जो है 15.0 पंद्रा भी लगा सकते हैं वह पाम हमें 25-25 वाट मिल रहा है दूसरा हमारा इसमें वेनिफिट क्या हो गया कि यहां पर ट्रासफर्मर 18-08 लग रहा है तो यहां पर क्या हो गया अगर बोल्टेज ज्यादा है तो ट्रासफर्मर का आउटपूट है जो हमारा आइसी का आउटपूट निकलेगा वह भी अच्छा यहां पर बोल्टेज ज्यादा अच्छा है तो आउटपूट हमें ज्यादा देखने के लिए मिलेगा तो यहां पर अगर आप टावर के अंदर यूज कर रहे हैं इस बोड़ को तो एक दों बढ़िया इसका जो है परफोर्मेंस आपको मिलेगा अब आ जाते हम इस वाले लोड़ बहुत से ऄं़र के पास यह वाला डावड भी रहता हisiaj इस वाला बोड्क दो अगरे में आपको बता देता है ह mesures जो है हमारे पास यह वाला पोर्ड आगा तो यहां पर यह वाला बोड जो होता है हमारे यह वहता बहथा 62 65 और इसमें होता 20 teenita road होता है рपी सिखे लिए उसके अंदर क्या देखने का मिलता है हमें जίο भूफर होता है हमारा वहां पर हमें मिल जाता है इसमें 50 तो नहीं मिलता है क्योंकर BOLTGE 2010 कम होता है तो यहां पर 12 पिलस 12W आपका हो गया सैटलाइट के स्पीकर के लिए अब यहां पर देखिए आप खुश समझ गए होंगे कि यहां पर जब बूफर पर हमें 40W मिलेगा सैटलाइट पर हमें 12 पिलस 12W मिलेगा और ट्रास्फरमर यहां पर यूज होगा बारा जीरो बारा और पांच एमपियर यहां पर पांच एमपियर का ट्रासफर्मर होगा अब यहां पर आप खुछ समझ गए होंगे कि यहां पर आप खुछ समझ गए होंगे कि जब बारा जीरो बारा का ट्रासफर्मर होगा तो बोल्टेज वहां पर वैसे ही डाउन हो गया और यहां पर wattage भी कम हो गया तो आप खुछ समझ जाएंगे कि यहां पर यह वाला जो board है यह home trader के अंदर यूज होगा और हमारा यह जो board है यह tower के अंदर यूज कर सकते हैं अगर हमें उसका बढ़िया एक performance से ही है तो यहां पर आपको दोस्तो वीडियो में समझ में आगी आओगा कि कौन सा board आपके लिए best है तो मैंने आपको सारा detail बता दिया आप चाहे तो आप आप कोई सभी board लेके purchase कर सकते हैं और दोनों का ही मैं link description में डाल दूगा वहाँ से जाके आप इन board को purchase भी कर सकते हैं और transformer के link भी डाल दूगा वहाँ से आप transformer भी purchase कर सकते हैं और दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगाओ वीडियो को like, share और subscribe जरूर करना और bell का आकन भी जरूर दमाना और झाल झाल झाल